Hello everyone Prashant Bajpai S R group of institutions Lucknow. Friends हम लोगों ने इससे पहले for looping while looping do while looping के प्रोग्राम्स की स्टडी किया। इसके बाद अब हम लोग नया टॉपिक मूव करते हैं that is array array क्या होता है? उसको जाने से पहले हम देखते हैं कि array की रिक्वायरमेंट क्या है हमें, क्यों हमें array पढ़ना कंपलसरी हो जाता है। देखिए, अभी तक हम लोगों ने जितने भी प्रोग्राम्स पढ़े, उसमें जितने नंबर ऑफ़ वेरिएबल्स की हमें रिक्वायरमेंट होती थी, वो सारे वेरिएबल्स आप इस तरीके से डिक्लेयर करते थे अपने प्रोग्राम में, आप तीन वेरिएबल जैसे ले रहे हैं यहाँ पे। तो ए की वैल्यू एंटर कराते थे बी की वैल्यू और सी की वैल्यू लेकिन इस इस तरीके के वेरिएबल्स में प्रॉब्लम ये आती है कि ये वेरिएबल्स सिंगल टाइम पे एक सिंगल वैल्यू को होल्ड कर सकते हैं, यानी एक टाइम पे एक ही वैल्यू इसके अंदर स्टोर करी जा सकती है। जैसे अगर किसी पर्टिकुलर टाइम पे ए की वैल्यू फाइव है और आपने अगर उसकी वैल्यू दे दी सिक्स सेवन या कुछ और वैल्यू दी तो तुरंत उसकी पुरानी वाली वैल्यू को डिलीट करके कंप्यूटर उस टाइम पे पर्टिकुलर टाइम पे केवल नई वाली जो एग्जिस्टिंग वैल्यू है उसको होल्ड करता है। तो इससे हम क्या हो रहा है कि एक समय पे एक वैल्यू हो रही है, जबकि पुरानी वैल्यूज का लॉस हो रहा है। तो अगर हमें ये चाहिए कि ए के अंदर ये सारे के सारे वैल्यूज को स्टोर किया जा सके, यानी मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर करना होगा, तब हमें कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ता है array का। इसीलिए अगर आप देखिए array की डेफिनेशन यह है, it is the collection of similar data type values. Similar data type values का मतलब है कि एक array के अंदर एक सिंगल टाइप डेटा टाइप की वैल्यू को ही होल्ड करके रखा जा सकता है। यानी अगर ये array आपका इंटीजर डेटा टाइप का है तो इसके अंदर जितनी भी वैल्यूज स्टोर करेंगे हम सारे के सारे इंटीजर डेटा टाइप की होनी चाहिए। उसमें ऐसा नहीं हो सकता है कि आपकी पहली दो वैल्यू इंटीजर टाइप की हो, फिर कैरेक्टर टाइप की हो, फिर डबल टाइप की हो या फ्लोट टाइप की हो, ये कॉम्बिनेशन नहीं मूव करेगा इसमें। जैसे अगर आप देखिए तो ये एक array है, इसमें हमने ten five six two eight five five values को स्टोर किया है, लेकिन पांचों वैल्यूज की प्रॉपर्टी सेम है। क्या प्रॉपर्टी है कि ये सारे विदाउट डेसिमल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि ये इंटीजर टाइप के हैं। इसी तरीके से अगर हमें यूज करना होता डेसिमल, हमने फ्लोट वाले array बनाने होते हैं, तो इसके आगे सबके आगे क्या लगा दे दिया जाता है, पॉइंट लगा के उसके आगे की वैल्यू सब में लिखी होती हैं। तो एक array के अंदर एक सिंगल डेटा टाइप की मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर किया जाता है, क्योंकि इसमें सिमिलर डेटा टाइप टर्म लिखा हुआ है, यानी सेम डेटा टाइप वैल्यू है, इसीलिए इसको बोला जा रहा है होमोजीनियस। होमोजीनियस का मीनिंग भी होता है सेम वैल्यूज। अच्छा, डेफिनेशन में एक और टर्म आया है विद कॉन्टिन्यूअस मेमोरी एलोकेशन। अच्छा, इसका यूज कैसे करेंगे वो भी हम लोग इसी समय देख लेते हैं पहले। तो अगर आपने देखा होगा कि हम लोग वेरिएबल्स को जब डिक्लेयर करते हैं तो इसमें मेमोरी के होता क्या है कि जैसे आप वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, कंप्यूटर की मेमोरी के अंदर इस तरीके से एक ब्लॉक बन जाता है, एक ए बी और सी। अब मेमोरी में किस जगह बना, इसका कोई ना कोई मेमोरी एड्रेस भी होगा हमेशा, कि मेमोरी में इस वाले जगह पे हमारा ए नाम का ब्लॉक बन के तैयार हो गया, यानी A is the representation of block, जबकि इसका एड्रेस कुछ और होगा।
तो यहाँ पे क्या होता है कि नॉर्मल वेरिएबल्स में ये डिस्क्रीट फॉर्म में भी हो सकता है, यानी वेरिएबल का अगर मान लीजिए पहला एड्रेस है, पहले वाले ए का एड्रेस है मेमोरी एड्रेस टेन, तो दूसरे वाले का थर्टी भी हो सकता है और तीसरे वाले का आपका हंड्रेड भी हो सकता है। डिस्क्रीट फॉर्म में मतलब स्कैटरिंग हो रही है, यहाँ पे वेरिएबल्स आपके कॉन्टिन्यूअस मेमोरी में नहीं है कि पहले का एड्रेस अगर टेन है तो दूसरे वाले का इलेवन और थर्टीन और फोर्टीन इस तरीके से कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में नहीं हो, हो भी सकता था और नहीं भी हो सकता था। लेकिन यहाँ पे जो टर्म आ रहा है हमारा array, इसमें ये हंड्रेड परसेंट गारंटेड है कि ये कॉन्टिन्यूअस मेमोरी को ही एलोकेट करे, यानी अगर पहला एड्रेस आपका टेन है तो दूसरा वाला एड्रेस इलेवन फिर ट्वेल्व, इस तरीके से ही आगे बढ़ेंगे। अच्छा, इसमें मेमोरी एलोकेशन में एक पॉइंट हमें याद रखना पड़ेगा कि मेमोरी का एड्रेस array में डिपेंड करता है डेटा टाइप के ऊपर। फॉर एग्जांपल, एक छोटा सा एग्जांपल लिया हुआ मैंने यहाँ पे कि अगर आपका एक array है जिसके अंदर फाइव एलिमेंट्स आप स्टोर कर रहे हैं, तो इसमें एक वैल्यू अगर ये फ्लोट टाइप का array है तो एक वैल्यू को स्टोर करने के लिए फोर बाइट्स मेमोरी चाहिए, इंटीजर को स्टोर करने के लिए टू बाइट, कैरेक्टर के लिए वन बाइट और डबल के लिए एट बाइट। तो अगर आप देखिए हमने यहाँ पे एक बेस एड्रेस यानी शुरुआती एड्रेस ले रखा हुआ है 5020, यानी जो सबसे पहला नंबर आएगा वो यहाँ पे जो स्टोर हो रहा है उसका मेमोरी एड्रेस आपको दिया हुआ है 5020 गिवन है। अब अगर ये array आपने फ्लोट डेटा टाइप के लिए फ्लोट वैल्यू को स्टोर करने के लिए बनाया है तो हर वैल्यू को स्टोर करने के लिए चार से डिफरेंस आगे बढ़ेगा, यानी पहली वैल्यू जो स्टोर करेंगे वो पाँच हजार बीस से शुरुआत करेंगे और ये खत्म कहाँ होगा, पाँच हजार तेईस पे खत्म हो जाएगा। यानी एक फ्लोट को वैल्यू को स्टोर करने के लिए चार बाइट मेमोरी चाहिए थी, तो पाँच हजार बीस, पाँच हजार इक्कीस, पाँच हजार बाईस, पाँच हजार तेईस, चार बाइट्स हो गई। अब अगला जो नंबर आएगा वो कहाँ पे जाएगा हमारा, पाँच हजार चौबीस के ऊपर स्टोर होगा जाके। फिर उसके बाद वाला नंबर कहाँ पे स्टोर होगा, पाँच हजार अट्ठाईस, पाँच हजार तीस, इस तरीके से चार चार का डिफरेंस आगे बढ़ता जाएगा। जबकि यही अगर array हमारा इंटीजर डेटा टाइप का होगा तो ये डिफरेंस आपका टू का आएगा, कैरेक्टर में वन का डिफरेंस आएगा और फ्लोट में एट का डिफरेंस आएगा, क्योंकि हर डेटा टाइप में वैल्यू को स्टोर करने के लिए उसका मेमोरी साइज हमारा अलग-अलग होता है। ठीक, अब इसमें हम वापस आएंगे तो array आपने डेफिनेशन देखी कि array के अंदर सिमिलर डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर करने के लिए यूज किया जा रहा है। इसमें कुछ टर्म्स हैं जिसको हमें पहले सीखना पड़ेगा। तो कौन-कौन से टर्म्स की जरूरत पड़ेगी, size of array, name of array, data type of array, index number of array and the last one is elements of array. क्या होते हैं, साइज क्या बताता है, size of array represents the maximum number of elements which a array can store. यानी किसी array के अंदर मैक्सिमम कितने नंबर आप एक समय पे स्टोर करना चाहते हैं, इसी को बोला जा रहा है साइज। जैसे यहाँ पे आपने लिखा है फाइव, तो इसका मतलब हो गया कि एक array बन जाएगा जिसमें पांच एलिमेंट्स को आप एक साथ स्टोर करके रख सकते हैं।
Name of the array, जैसे हम लोग वेरिएबल्स के नेम को एज्यूम करते थे वैसे ही array का भी कोई ना कोई नेम हमें एज्यूम करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे हमने एक नेम माना हुआ है ए, आप कुछ भी मान सकते हैं, बी मान लीजिए, पी मान लीजिए, लखनऊ मान लीजिए, कानपुर मान लीजिए, आपकी मर्जी। ये नेम ऑफ the variable जैसे होता था वैसे ही ये नेम ऑफ array है, ये आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। और ये आपका साइज है। अच्छा, साइज को लिखने के लिए हमेशा सबस्क्रिप्ट्स का यूज किया जाता है, यानी कि स्क्वायर वाले ब्रैकेट्स के अंदर ही हमेशा साइज को लिखा जाएगा। यहाँ पर आप गोल वाले ब्रैकेट्स या मिडिल ब्रैकेट्स का यूज नहीं कर सकते हैं। फिर आता है हमारे पास डेटा टाइप ऑफ array, यानी array के अंदर किस तरीके की वैल्यू को हमें स्टोर करना है ये हमें डिफाइन करके बताना पड़ता है। इसी को बोला जाता है डेटा टाइप ऑफ array. यानी इस पूरी लाइन का मतलब क्या हो गया कि इंटीजर टाइप की एक array बन गया है जिसका नाम है ए, जिसके अंदर मैक्सिमम आप फाइव वैल्यूज को एट ए टाइम स्टोर कर सकते हैं। अगर आपको ए नाम का ही फ्लोट डेटा टाइप का array बनाना होता तो आप कैसे करते, आपको करना होता फ्लोट ए फाइव जी। तो किस डेटा टाइप का हमें बनाना है उसके अकॉर्डिंग डेटा टाइप की वैल्यू को हम चेंज कर देंगे, integer, float, double, character etcetera. फिर आता है हमारे पास elements of array. Elements of array क्या होते हैं, यानी ए नाम का एक array बन गया जिसके अंदर पांच वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। अब ये वैल्यू कौन कौन सी होंगी, array बन गया, ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच स्पेस आ गया। अब इस हर स्पेस में एक एक वैल्यू एंटर हो रही है। तो ये जो वैल्यू आप अंदर लिख रहे हैं, ये वैल्यू आप जो एंटर कराएंगे इसी को बोला जा रहा है एलिमेंट्स ऑफ array. ठीक, इसके बाद नेक्स्ट टर्म आता है हमारा index number of array. Index number क्या होता है, अब अगर आप देखिए कि हमें ये पूरा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये पूरा एक array ए को रिप्रेजेंट कर रहा है। लेकिन अगर हमें केवल सिक्स का यूज करना है तो हम ये नहीं कह सकते कि six is represented by A. क्यों? क्योंकि A is the combination, A तो कॉम्बिनेशन है, तो सिक्स अकेला एक नंबर पूरे array को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है। तो इसलिए एलिमेंट्स को अलग अलग रिप्रेजेंट करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है इंडेक्स नंबर की। अगर इंडेक्स नंबर नहीं होगा तो अगर आप मान लीजिए किसी टाइम में केवल सिक्स का यूज करना चाहते हैं या केवल एट का यूज करना चाहते हैं तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो array का इंडेक्स नंबर, ये जो नीचे आप देख रहे हैं इसी को बोला जा रहा है array का इंडेक्स नंबर। अब आप ध्यान रखिएगा, array का जो बेसिक प्रॉपर्टी कहती है कि array का इंडेक्स नंबर हमेशा बाय डिफॉल्ट जीरो से ही स्टार्ट होगा। यानी जो भी पहला एलिमेंट ए नाम के array के अंदर आएगा वो उसका इंडेक्स नंबर कंप्यूटर अपने आप जीरो मानेगा। Next one, A two, A three, A four, ये इसका इंडेक्स नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी अगर अब हमसे कोई कहता है कि सिक्स कहां पे स्टोर है तो हम कह सकते हैं ए वाले Array के अंदर सेकंड वाले इंडेक्स नंबर पे सिक्स स्टोर है। या अगर कोई हमसे कहता है कि ए वन पे कौन सा एलिमेंट है, उसकी वैल्यू बताइए, तो ए वाला array ये रिप्रेजेंट हो रहा है, ए वन यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है, इसके अंदर कौन सी वैल्यू है? फाइव, यानी ए वन की वैल्यू हमें पता चल गई है ये फाइव से रिप्रेजेंट हो रहा है। तो ये पूरा था array का बेसिक। सबसे पहले data type, name of the array, then size of array, elements of array and index number of array. ठीक, अब हम लोग देखते हैं कि ये जैसे एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ था कि अगर आपके पास एक array है जिसका साइज एट आपको गिवन है, ठीक, ए एट आपको गिवन है। अब इसमें कह रहा है कि A of four index number यानी ए फोर के बेस एड्रेस आपको एट हंड्रेड ये भी गिवन है, और कह रहा है कि ए जीरो की वैल्यू और ए सेवन की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। तो ये बहुत आसानी से किया जा सकता है। अब आप देखिए आपको क्वेश्चन कहाँ पे गिवन है, ये इस जगह पे गिवन है। ये एड्रेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, आप ध्यान रखिएगा ये वैल्यू को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा है। ये देखिए अगर मैं इसका रिप्रेजेंटेशन चेंज करूं, यानी कि इस तरीके से एक array बना हुआ है एट एलिमेंट्स को स्टोर करने के लिए। इसका index zero one two three four five six and seven, क्योंकि इसमें टोटल एट एलिमेंट्स हैं तो इसका इंडेक्स नंबर जीरो से स्टार्ट होकर सेवन पे रुकेगा। अब ये इतना आपके इंडेक्सिंग हो गई, ये इंडेक्स नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। और इसमें क्या कह रहा है कि इसकी वैल्यूज नहीं, इसका ए फोर जो है इसका मेमोरी एड्रेस आपको 800 गिवन है, ठीक। और आपसे कहा जा रहा है ए जीरो यानी इस वाले ब्लॉक का एड्रेस क्या होगा और ए सेवन यानी इस वाले ब्लॉक का एड्रेस क्या होगा मेमोरी में, क्योंकि जब तक मेमोरी में डेटा सेव नहीं होगा कंप्यूटर उसको प्रोसेस नहीं कर सकता है। अब आप निकालिए। अच्छा, यहाँ पे देखिए आपको डेटा टाइप कौन सा दिया हुआ है, इंटीजर, और इंटीजर का साइज कितना होता है, टू बाइट्स। तो यानी अगर ए फोर का एड्रेस 800 है तो हम पहले जीरो को निकालते हैं, ए जीरो इंडेक्स नंबर को, तो इसका एड्रेस कितना होगा 798, क्योंकि दो से डिफरेंस आता है इंटीजर डेटा टाइप में। इसका एड्रेस कितना होगा 796, इसका एड्रेस कितना होगा 794, और इस वाले का एड्रेस कितना होगा 792। तो इसका मतलब हो गया ए जीरो का मेमोरी एड्रेस आपको 792 होगा। अब इसके अंदर वैल्यू चाहे आप 5 लिख लीजिए, चाहे 11 लिख लीजिए या 90 लिख लीजिए, वैल्यू कुछ भी हो, लेकिन उसका एड्रेस आपको पता चल गया कि वो कंप्यूटर के 792 मेमोरी एड्रेस के अंदर लिखा होगा।
इसी तरीके से हम और आगे बढ़ते हैं ए सेवन को निकालते हैं। ए सेवन कैसे निकाला जाएगा? इसका एड्रेस कितना होगा? 802 इसका एड्रेस 804 इसका एड्रेस 806 इसका एड्रेस 808 यानी ये जो सेवन ए सेवन आ रहा है, इसको कहाँ से हम स्टोर करना शुरू कर रहे हैं? ये हमारा स्टोर होना शुरू हो रहा है एट ज़ीरो सिक्स से। तो इसका मेमोरी एड्रेस 806 आ गया। अब इसके अंदर भी आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। यानी एलिमेंट की वैल्यू चेंज हो सकती है, वो पर्सन पे डिपेंड करती है कि पर्टिकुलर टाइम पे पर्सन उसके अंदर कौन सी वैल्यू को स्टोर करना चाहता है। लेकिन मेमोरी एड्रेस उसका फिक्स रहेगा ये। ठीक, अब देखते हैं कि Array हमारे पास कितने टाइप्स के होते हैं। Array हमारे पास बेसिकली टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है सिंगल डायमेंशनल Array और एक होता है हमारे पास multi dimensional array. Single dimensional array कौन से होते हैं? ऐसे Array जिसमें हम सारे एलिमेंट्स को या तो रो वाइज यानी एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में मूव करा रहे हैं या फिर हम कॉलम वाइज इस तरीके से मूव करा रहे हैं। यानी at a particular time you are using either an X axis और वाई एक्सिस। यानी आप या तो रो वाइज सारा डेटा चल रहा है एक सिंगल लाइन में या फिर आपका कॉलम वाइज सारा डेटा स्टोर हो रहा है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल देखिए, मैं, मैंने कैरेक्टर टाइप का ले लिया है जिसका नाम है ए, इसके साइज है फाइव। अब आप देखिए A zero, A one, A two, A three, A four, A five, A four तक यहाँ पे इसका इंडेक्स नंबर हो गया। इसके अंदर हम अपनी मर्जी का कोई भी एलिमेंट स्टोर कर सकते हैं क्योंकि इसका डेटा टाइप हमने कैरेक्टर लिया हुआ है और कैरेक्टर केवल अल्फाबेट्स को स्टोर करता है। इस वजह से मैंने यहाँ पे ए ई पी जेड कुछ भी एलिमेंट हम लिख लेंगे। अच्छा, अब आप देखिए ये केवल एक सिंगल रो को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए इसको बोला जा रहा है रो मैट्रिक्स। जबकि हम इस तरीके से भी डेटा को स्टोर कर सकते थे। हमने अगर इस तरीके से स्टोर किया तो ये आपका केवल वाई एक्सिस में डेटा को स्टोर कर रहा है, इसलिए इसको बोला जा रहा है हमेशा कॉलम मैट्रिक्स। तो जब हम किसी भी एक डायरेक्शन में डेटा को स्टोर करते हैं तो इसको बोला जाता है हमारा रो मैट्रिक्स या कॉलम मैट्रिक्स। जबकि अगर हमें रो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस यानी कि दोनों डायरेक्शन में हमें अगर डेटा को स्टोर करेंगे तो वो जहाँ पर रो और कॉलम दोनों का कॉम्बिनेशन बन जाता है, उसको बोला जाता है matrix of order M cross N, जो कि हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करते हैं।